स्विकारण सत्य का स्विकारण मनुष्य के लिए बहुत ही महत्वपूर है जब तक मनुष्य सत्य को स्विकार नहीं करता उसे असत्य से लड़ने की शक्ती प्राप्त नहीं होती जब आप भोजन करते हैं तो क्या होता है आपका पेट स्विकारता है कि वो भर चुका है और आप भोजन करना बंद कर देते हैं जब आपको निद्रा आती है तो क्या होता है आपका मन स्विकारता है कि आपका शरीर ठक चुका है और उसे विश्राम की अवशक्ता है उसी प्रकार जब आपको किसी व्यसन को रोकना हो तो आपको स्विकार ना पड़ता है कि बहुत हो चुका चाहे वो लालच हो या मदिराफान उस व्यसन का त्यागना तभी प्रारंब होता है जब आप ये स्विकार कर लेते हैं कि आप उस व्यसन के बंधक हैं ते एमयागाव वो बावा आएावावावावाव। सादवल पहावावावावावाव। प्हुत रड़ करेंगाव हुड़ भीजो डित और भीजू जेओप, आणेड़ा, और रीज़टे हैं? जानी है। जानी है। जानी है। और रहता गाहिए प्रेट दोटान खर रिव्द, प्रेट कर रेज्द, नहां कर रेज्द, अंजू हेवाण। कल दो जल डुर कल झा झार ओ els खिख जतरू कि अंगनास कर अई प्रुटेश्टेश्टे! प्रुटेश्टेश्टे! Sबस्टेश्टेश्टे! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हााााााााााा... कि ये क्या नर्थ कर दिया तुमने अर्जुन इतने वर्ष तुमने इस यूद को रोक कर रखा क्या क्या कुछ और शड़ नहीं रोक सकते थे ऩर फिरसे का क्यायर हम थे उला उला कर चो उला प्लिहेर उला कि more गडियाग कर खर्ज कर ए करेंप दे ग ey अज प्लिहेर डिरब दे उला है satisfactory बड़ प्लिपेपनी कि यू़ बड़ इस प्लिपेटर कर दो के प्लिब अजाती आला कि वह च्क मिए गोется है झाल झाल क्यों क्यों कि आपने ऐसा कि आप प्रारम से जानते थे ना जानते थे ना कि आप अभारे जैश्ट है इसलिए कभी मुझे कभी भीम को कभी नकुल सहते वर कभी अभी मन्यू को आप जीवित छोड़ते रहे एक बार सगेत तो किया होता जैश्ट क्यों जैश्ट क्यों क्यों नहीं रुका आपने उस उस हर पल मुझे जब जब मैंने आपके जनम पर प्रस्न किये क्यों नहीं आपने अपने बाणों से मेरा मुझ सील दिया क्यों जैश्ट आप जल प्लिप्ट मेड़ी एदार मेड़ी उया लो एंक, त हो आ гор ऑजिसी लोगा जया राव जया लोगा जया जया जये ऑफ जये ऑफ जये ऑफ कुर्दी अप अप अपने हैं जेस्ट को नहीं पार्थ यदि अंगराज के हाथों में विजय धनुश आ गया तो तुम कुछ नहीं कर पाओगी पार्थ रहार करो पार्थ अपने मार दर्शक की आज्या का पालन करो पार्थ रहार करो पार्थ मुक्त करो अंगराज को पार्थ अंजली का अस्त्र का प्रयोग करो अंजली का अस्त्र का प्रयोग करो नहीं पार्थ तुम पाफ नहीं कर रहे उन्य कर रहे हो तुम्हें एक सदात्मा को उसके भार से मुक्त कर रहे थे आप तो जानते थे ना कदाचित सबसे पहले ये सत्त्य आप जानते थे पर पर क्यों क्यों नहीं बताया आपने मुझे क्यों ये प्रारभ जुन्ने के लिए विवश्च किया आपने क्यों मेरे मस्तक पर अपने ही जेस के हध्यारे होने का कलंक लगवा दिया आपने क्यों मनुष्य को प्रारभ देने वाला मैं कौन होता हूं पार्थ मनुष्य को प्रारभ उसके चैन उसके कर्म देते हैं भार्थ बीज में स्वस्थ मीठे भल लगेंगे या उस बीज को सूख चाना होगा इसका चैन बीज स्वयम करता है भार्थ अपनी धरा चुनकर तुमने धर्म का साथ देना चुना पार्थ और कर नया धर्म का साथ देना मैं क्या करता हूं तुमने अन्याय के विर्ध स्वर उठाया और अंगराज मौन रहें मैं क्या करता पार्थ मैंने कई बार विकल्प चुनने के अफसर अंगराज को दिये पार्थ किन्तु उन्होंने यही चुना मैं क्या करता हूं मैंने तुम्हें पहले कहा था ना पार्थ के इस महायुद्ध में अब भी बहुत आहूतिय डलनी शेश है अब भी और विकल्प झाल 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 मैंने तो केवल तुम्हारे जेश्ट को उनकी पीड़ा उनके भार से मुक्त किया है पार्थ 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 वार्थ सब्सक्राइब मधी तुम्हे त्याग दिया कि समाज कभी एक कुभारी कन्या को स्विकर नहीं करेगा एक माता ने अपने हर्ष को त्याग दिया और ये पोज एक काटा बनकर मेरे रदय में चुपता रहा और आज देखो जब ये काटा निकला कैसे रक्त मेरा है मेरा वैसे एक पुतर अपने मातारी इनसे मुक्त नहीं हो पाएगी अश्रू नहीं माता अश्रू नहीं मैं अपकी पीडा समझ सकता हूँ मैं संसार से आप से अपने आप से अपने आप से बहुत ग्रोधित था पर अंतु अब नहीं है मैं अपने आप अपने आप अपने आप मैं नहीं अपने आप अभा स्वान मैंने आपको परिवर्दन का बचान दिया था परिश्वास है कि मेरे पश्चात परिवर्दन का अश्ट्याए प्रारब होगा मैं मैं आपका रही हूँ संतार सोजनम लेकर पर अवती बाता करन नहीं जुग जुगा सकते मुझे कर्व है कि मैं इस संसार में रादे करन के नाम से जाना चाता हूँ मुझे विश्वास है कि मैं संसार में सला रादे कर के नाम से जाना चांक प्रूछाँ प्रूछाँ मुझे शमाग करना सदाहम मैंने तुहरा साथ तेने का मुझे दिया है और तुहरा साथ नहीं ते बात हूँ स्मौरण है हम पहली बार रत के पास ही बिले थे अन्तिन बार भी रत की चाया में ही है अपनी अन्तिम यात्रप पर निकल रहा अरु ख़र कर ना पास की तुम्हे रती साथ नहीं बना बाउंग मैं सदा तुम्हारे साथ रहेगी तुम्हें एक शरीर नहीं हो करड़ एक सोच हो और एक सोच कभी नहीं मरती मैं बचन देती हो करड़ मेरे अंतिम श्रण तक तुम्हारे सुपन को अपने आँखों में जीवित रखेगी अवरुशाली झाल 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 झाल